मम्मी, तुम क्या कर रही हो? बेटा, मैं खाना बना रही हूँ। लो बेटा, खाना खा लो। मम्मी, तुम नहीं खा रही। बेटा, मैं नहीं खा सकती क्योंकि आज मैं बृहस्पतिवार का व्रत हूँ। मम्मी, ये कौन से भगवान का व्रत होता है? बेटा, ये विष्णु भगवान का व्रत होता है। मम्मी, क्या तुम मुझे इनकी कथा सुनाओगी? हाँ बेटा। किसी गाँव में एक साहूकार रहा करता था। उसके घर में धन, वस्त्र और अन्न की कोई कमी नहीं थी, परंतु उसकी बीवी बहुत ही कृपण थी। वो किसी भी भिक्षुक को कुछ भी दान नहीं करती थी। एक दिन उसके यहाँ एक साधु भिक्षा मांगने आए थे। उस समय उसकी बीवी घर लीप रही थी। उसने साधु से कहा, महाराज, मैं अभी आपको इस समय कुछ नहीं दे सकती क्योंकि मैं अभी घर लीप रही हूँ। आप कभी और आना। वह साधु बिना कुछ कहे वहाँ से चला गया। कुछ दिनों बाद वही साधु फिर से आए। इस बार साहूकारनी अपने बच्चे को खाना खिला रही थी तो उसने कहा, महाराज, मैं आज भी आपको कुछ नहीं दे सकती क्योंकि आज मैं अपने बेटे को खाना खिला रही हूँ। साधु बिना कुछ कहे वहाँ से चले गए। तीसरे दिन साधु फिर से आए और इस बार साहूकारनी साधु को इस बार भी टालना चाहा।
यदि तुम्हें बिल्कुल ही अवकाश मिल गया तो क्या तुम अगली बार मुझे दान करोगी?
तो साहूकारनी कहने लगी, हाँ महाराज, अगर यदि ऐसा हुआ तो आपकी बड़ी ही कृपा होगी।
ठीक है तो फिर मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूँ। तुम हर बृहस्पतिवार अपने घर का कूड़ा एक जगह एकत्रित कर लो और अपने घर वालों से कह दो कि बृहस्पतिवार के दिन अपने बाल कटवा ले और बृहस्पतिवार के दिन रसोई बनाकर चूल्हे के पीछे रख दो। शाम को अंधेरा होने के बाद दीपक जलाओ। बृहस्पतिवार को पीले वस्त्र ना धारण करो, ना ही पीले रंग के भोजन को खाओ। यदि ऐसा करोगी तो तुम्हें घर का कोई काम ही नहीं करना पड़ेगा।
जैसा जैसा साधु ने कहा वैसा वैसा ही साहूकारनी ने हर बृहस्पतिवार को करना शुरू कर दिया था। ऐसा करने की वजह से उसके घर में खाने का एक दाना भी नहीं बचा था। कुछ दिनों बाद वही साधु साहूकारनी के घर के पास आकर भिक्षा की याचना कर रहे थे। महाराज, मैं अब आपको क्या दूं? मेरे पास खाने का एक दाना भी नहीं बचा है।
जब सब कुछ तुम्हारे पास था तब भी तुमने मुझे भिक्षा में कुछ भी नहीं दिया, और अब जब तुम्हें पूरा पूरा अवकाश मिला है तब भी तुम मुझे कुछ भिक्षा में दान नहीं कर रही हो। क्या चाहती हो पहले वो बताओ मुझे।
महाराज, अब मुझे आप कोई ऐसा उपाय बताओ जिससे मेरी सारी धन संपत्ति फिर से वापस आ जाए।
महाराज, अब मैं प्रतिज्ञा लेती हूँ कि मैं आप जैसे साधुओं को भिक्षा ज़रूर दूँगी।
और सुनो, इस दिन बृहस्पतिवार को तुम सुबह उठकर अपने घर का कूड़ा साफ़ करो, साफ़ सफ़ाई करके और स्नान करो। स्नान करने के बाद अपने घर के पुरुषों से कह दो कि इस दिन वो बाल कटवाएँ, बाल न कटवाएँ और घर की रसोई में रसोई बनाकर घर के सामने रखो, चूल्हे के सामने रखो और अपने घर के सभी लोगों से कह दो कि वो इस दिन पीले वस्त्र पहने और पीले भोजन करें।
और घर आए किसी भी भिक्षुक को बृहस्पतिवार के दिन खाली हाथ मत लौटाया करो। फिर साहूकारनी ने वैसा ही किया जैसे वो साधु महाराज ने कहा था और इसके बाद उसके घर में अन्न, धन और पैसों की बरसात हो गई। जैसे उस पर कृपा किया वैसे ही सब पे कृपा करना बृहस्पति भगवान। जय बृहस्पति भगवान की जय।